हेलो एवरीवन तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में हम आपको बताएँगे 28 इंच अस्तर का ब्लाउज जोड़ना किस तरीके से जोड़ा जाता है। इसमें पिछली वीडियो में मैंने आपको इसमें निशान लगाना और कटिंग करना बताया था। आप उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, तो आप उसे ज़रूर देख लीजिएगा फ्रेंड्स। तो यहाँ पर मैंने इसे जोड़ना बताया है। तो ये है हमारा कटिंग वाला ब्लाउज जिसकी मैंने कल कटिंग की थी फ्रेंड्स। ये आगे वाले हिस्से हैं, इसको मैंने कच्चा किया हुआ है। और ये है हमारी बाजू फ्रेंड्स, दोनों बाजू हैं। अस्तर की कटिंग करके मैंने कपड़े पर रख के इसको कच्चा कर लिया है और इसके साइड वाले हिस्से को मैं कटिंग करके निकाल दूँगी। जितना जितना इसमें एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको कटिंग करके निकाल दूँगी। और ये हमारा बैक साइड है, ये देखिए इसमें मैंने गले को डिजाइनर बनाया है। ये देखिए, तो मैंने गले की डिजाइनर वीडियो पहले से चैनल पर डाली हुई है, आप मेरे चैनल पर जा कर के उन्हें देख सकते हो। तो बिना बुकरम के मैंने गला बनाया है। अगर आपको इसकी वीडियो चाहिए तो मैं आपको इसकी वीडियो भी लेकर आऊँगी। तो फ्रेंड्स अभी हम सबसे पहले ये जो आगे वाले जो हमारे पार्ट हैं इनमें प्लेटों में सिलाई लगा लेते हैं हम। तो सिलाई हमें ऐसे लगानी है, देखिए फ्रेंड्स जैसे इसमें निशान लगे हैं, ये नीचे से ज़्यादा है और ऊपर से इसको कम करते लाना है इस तरीके से, जिस तरीके से मैंने इसमें निशान लगाए हैं ऐसे ही हमें इन्हें प्लेटों में सिलाई लगा लेनी है फ्रेंड्स। तो दूसरे वाले पार्ट में भी हम ऐसे ही सिलाई लगाते जाएँगे। तो यहाँ पर ये देख पा रहे होंगे, ये मैंने सिलाई लगा दी है इसमें। ये देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ जब हम इसको कच्चा कर लेते हैं फ्रेंड्स तो इसमें ज़रा भी झोल नहीं आता है। बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमारी सारी प्लेटों में सिलाई लग करके तैयार हो जाती है। तो यहाँ पर हमने सिलाई लगा ली है, देख पा रहे होंगे इसमें कहीं भी कोई झोल वगैरह नहीं आया है, कहीं भी कोई प्लेटें नहीं आई हैं, देख सकते हो। तो कितनी फिनिशिंग से हमारी प्लेटों में सिलाई लग चुकी है फ्रेंड्स। तो अब हम इसमें आई हुक वाली पट्टियों को जोड़ना स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले हम हुक वाली पट्टी को जोड़ेंगे। तो हुक वाली पट्टी के लिए हमने यहाँ पर अस्तर लिया है, उसको हमने डबल फोल्ड कर दिया है इस तरीके से। डबल फोल्ड करके हम इस पर एक पैर की सिलाई लगा दी है हमने, ये देखिए इस तरीके से। और एक पैर की सिलाई लगाने के बाद इसको एक बार इस तरीके से मोड़ेंगे और इसके ऊपर एक सिलाई और लगाएँगे। उसके बाद हम इसे अंदर को फोल्ड कर देंगे। तो सबसे पहले इसके ऊपर एक सिलाई लगा लेते हैं। तो यहाँ पर हमने सिलाई लगा ली है इसके ऊपर। अब इसे हम अंदर को फोल्ड करके इसके ऊपर मोटी सिलाई लगा देंगे। मोटी सिलाई हमने लगा दी है, जब इस पर तुरपाई करेंगे तो इस सिलाई को हम निकाल देंगे। अब हम आई वाली पट्टी को जोड़ेंगे। आई वाली पट्टी को जोड़ने के लिए हमें इसमें दोनों कपड़े की ज़रूरत होती है। इस तरीके से दोनों कपड़ों को हमने लिया है, ये देखिए। अब इसे उल्टी तरफ से जोड़ना स्टार्ट करेंगे, ये देख सकते हो आप। इसके ऊपर हम सिलाई लगा देंगे। यहाँ पर हमने सिलाई लगा दी है। सिलाई लगाने के बाद अब हम इस पट्टी को सीधी तरफ को फोल्ड करेंगे। ये देखिए इस तरीके से एक बार फोल्ड करना है और फिर एक बार इसे और फोल्ड करना है इस तरीके से। ये जो हमारी सिलाई है इसके ऊपर इसको फोल्ड करके इसके ऊपर बारीक सिलाई लगा लेनी है फ्रेंड्स।
तो यहाँ पर हमने सिलाई के ऊपर इसको एक बार फोल्ड और कर लिया है, ये देख सकते हो आप, और इसके ऊपर हम बारीक सिलाई लगा देंगे अब। अच्छे से कपड़े को सेट करना है और इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है हमें। तो यहाँ पर हमने इसमें सिलाई लगा दी है। ये देखिएगा फ्रेंड्स, यहाँ पर दोनों तरफ़ से कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है, कहीं भी कोई भी इसमें बिल्कुल भी झोल वगैरह नहीं आया। तो हमारी यहाँ पर दोनों पट्टी जुड़ गई हैं। अब हम ये पीछे वाला जो हिस्सा है हमारा, इसमें प्लेट है जो है, इसमें सिलाई लगा लेते हैं। तो इसमें भी हमें वैसे ही सिलाई लगानी है, ये देख सकते हो आप, नीचे से ज़्यादा लेना है कपड़ा हमें, करीब एक से आधा इंच कपड़ा लेना है। और ऐसे ही दूसरी वाली प्लेट में भी हम निशान लगा लेंगे, इसको भी मैंने कच्चा किया हुआ है पहले से ही। तो कच्चा करने से इसमें कभी भी झोल नहीं आता है। तो यहाँ पर ये देखो हमने पीछे वाली प्लेटों में सिलाई लगा दी है, ये देख सकते हो आप अच्छे तरीके से। तो ये भी हमारी प्लेटों में सिलाई लग करके तैयार हो गई है और अब इसे हम नीचे से फोल्ड करेंगे। इस तरीके से जितना भी हमारा इसमें लंबाई एक्स्ट्रा है, इतनी हम नीचे से इसको फोल्ड करके सिलाई लगा लेंगे। सिलाई हमने लगा ली है यहाँ पर, ये देखिए, और बाजुओं में भी हमने नीचे से फोल्ड कर लिया है, जितनी हमें लंबाई चाहिए थी और जो एक्स्ट्रा थी उसमें हमने सिलाई लगा करके फोल्ड कर दिया है। अब हम चेस्ट की फिटिंग का नाप ले लेते हैं। तो फ्रेंड्स, चेस्ट की फिटिंग हमारी 28 इंच तैयार है तो ये इसका आधा हिस्सा है तो इसे इसमें हमें 14 इंच चाहिए। तो इसमें फ्रेंड्स चार इंच एक्स्ट्रा है, दो दो इंच हम साइडों में निकाल देंगे। हम इसमें चौदह इंच रखेंगे तो यहाँ से भी दो इंच नापेंगे हम, ये देखिए, और इसमें निशान लगा देंगे। तो ये अब हमारी चौदह इंच तैयार है चेस्ट, ये देख सकते हो आप। अब नीचे से कमर का नाप लेंगे हम। कमर थी फ्रेंड्स हमारी चौबीस इंच तैयार, तो हमें बारह इंच चाहिए। इसमें हमें बारह इंच चाहिए पीछे से। तो इसमें भी हमारी चार इंच एक्स्ट्रा है नीचे से भी, तो इसमें भी दो दो इंच नीचे से नाप करके हम ये मार्जिन निकाल देंगे। ये देखिए इस तरीके से निशान को हम ऊपर की तरफ़ मिला देंगे। अब हम नाप के देखते हैं तो नीचे से बिल्कुल बारह है हमारी। तो ये निशान हमारे लग चुके हैं। अब हम आगे वाले हिस्से में निशान लगाएँगे। तो इसमें हमें निशान लगाना है। ये देखिए चौथाई हिस्सा है तो इसमें सात इंच आएगा हमारा। अट्ठाईस का चौथाई हिस्से में हमारा सात इंच आएगा और नीचे से आएगा हमारा छः इंच ये। तो इस तरीके से जब हम निशान लगाते हैं तो एक बार में ही हमारी सिलाई बराबर आती है। अब इस वाले हिस्से में हमें सिलाई निशान लगाना है फ्रेंड्स, ये जो हमारी बड़मा पट्टी है इसको छोड़ करके नापना है हमें, इसको नहीं नापना है, नहीं तो ये तंग हो जाएगा ब्लाउज। और नीचे से छः इंच ले लेना है और इस निशान को ऊपर की तरफ़ मिला देना है। तो यहाँ पर हमारे फिटिंग के निशान लग करके तैयार हो गए फ्रेंड्स। तो अब हम इसके मुड्ढे जोड़ना स्टार्ट करेंगे। इस तरीके से इनको रखना है, ये देखिए, और इनको हमें सिलाई लगा करके जोड़ देना है दोनों मुड्ढों को।
तो यहाँ पर हमने दोनों मुड्ढों को जोड़ दिया है, सिलाई लगा दी है। यहाँ पर ये देखिएगा फ्रेंड्स, फिनिशिंग के साथ और इसका आगे वाला गले जो है उसको भी हमने पाइपिंग लगा करके अंदर को फोल्ड कर दिया है, तुरपाई कर दी है। तो गला भी हमारा तैयार हो गया है। अब हम साइडों में सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे। जैसे कि हमारे इसमें फिटिंग के निशान लगे हुए हैं, इसी के ऊपर हमें सिलाई लगा करके लानी है। बस आपको यही ध्यान रखना है आगे पीछे से बस कि आपको बिल्कुल निशान के ऊपर ही सिलाई लगा करके लाना है फ्रेंड्स, और नीचे से आपको फोल्ड कर देना है फिर। तो अब हम इसमें निशान के ऊपर बिल्कुल सिलाई लगा करके लाएँगे। पीछे की तरफ भी आप एक बार देख लीजिए और आगे की तरफ बिल्कुल जो भी आपका निशान है उसी के ऊपर आप सिलाई लगा कर लाएँगे तो एक बार में ही आपकी फिटिंग बराबर बैठेगी। अब इसे हम आगे वाले हिस्से को इस तरीके से फोल्ड करेंगे। ये देखिएगा, ऐसे इसको फोल्ड कर लेना है और इसके ऊपर नीचे वाले निशान को देखते हुए इसके ऊपर हम सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर हमने सिलाई लगा दी है इसमें और इसी तरीके से हम दोनों तरफ सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ हमने दोनों तरफ सिलाई लगा दी है फ्रेंड्स और ये देखिए एक ही सिलाई लगाई है और हमारी एक बार वही फिटिंग बराबर बैठी है। अभी नीचे जो, जो है हमारा, तो इसको भी हम इसी तरीके से कच्चा सिलाई लगा देंगे इसमें। ये जो है नीचे से फोल्ड करके तो हमने सिलाई लगा दी है जी, लगा लगा दी है दोनों तरफ हमने। ये देखिए तो हमारा ब्लाउज ये लगभग जुड़ चुका है, बस इसमें बाजू लगानी बाकी है। तो यहाँ पर आप देख ही पा रहे हो कितनी फिनिशिंग के साथ अब हमें इसमें बस बाजू जोड़नी है फ्रेंड्स। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो हमारी बाजू है इसे इस तरीके से हम ब्लाउज के जो मुड्डे हैं उनको इस तरीके से पकड़ेंगे। ये देखिए ऐसे इनको पकड़ना है और बाजू के ऊपर इसे ऐसे इसको मुड्डे को रख लेना है। जहाँ ये मुड्डे आएँगे वहीं पर हम निशान लगा लेंगे। तो इस तरीके से नापने से फ्रेंड्स हमारी बहुत अच्छी फिटिंग आती है बाजू की। नीचे से हमारी बाजू की गोलाई है फ्रेंड्स पाँच इंच, ये देखिएगा, और इस निशान को नीचे की तरफ मिला देना है ऊपर से। ऐसे ही हम दूसरी वाली बाजू पर भी निशान को नाप लेंगे। इसके ऊपर रखने के बाद फिर दूसरी बाजू में हमें नापने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस निशान को हम डार्क कर लेंगे। तो फ्रेंड्स ये नापने का तरीका बहुत ही अच्छा है, बड़ा ही आसान सा तरीका है और मैंने इसमें सिलाई लगा ली है और इसकी फिटिंग बहुत अच्छी बैठती है। हमारी बाजू बिल्कुल भी छोटी बड़ी नहीं बैठती हैं, एकदम से बराबर बैठती हैं इस तरीके से नापने के बाद। अब हम ये देखिए ब्लाउज के जो मुड्डे हैं उनको इस तरीके से पकड़ेंगे। ये जो हमारी सिलाई है दोनों सिलाइयों को ऐसे मिलाना है हमें, बाजू वाली जो सिलाई है उसको भी और ब्लाउज वाली सिलाई को भी, और इसके ऊपर मिलाते हुए इसको गोल सिलाई लगा देनी है हमें। तो मैं आपको इसमें अभी जोड़ के दिखाती हूँ फ्रेंड्स, बिल्कुल भी हमारी ये जो बाजू हैं ज़रा भी छोटी बड़ी नहीं बैठेंगी। तो आप इंची टेप से अगर नापना चाहते हो तो उससे भी आप नाप सकते हो, और इस तरीके से भी आप इसे नाप करके जोड़ोगे तो आपकी बाजू कभी भी छोटी बड़ी नहीं बैठेंगी। कई बार छोटी बड़ी बाजू बैठ जाती हैं फ्रेंड्स, तो ऐसे कभी भी नहीं बैठेंगे, आप ज़रूर नापिएगा। यहाँ पर देखिए हमारे दोनों मुड्ढे बराबर बैठे हैं, बाजू के भी और ब्लाउज के भी। जरा भी ये छोटे बड़े नहीं है, इसमें जरा भी प्लेट वगैरह नहीं आई है। अभी जोड़ने के बाद मैं आपको दिखाऊंगी इसे सीधा करके, इसमें जरा भी कहीं भी कोई झोल नहीं आया है। तो यहाँ पर ये देखिए मैंने इसको सीधा कर लिया है, यहाँ से आप देख ही पा रहे होगे इसमें कहीं कोई भी झोल नहीं है। हमारी बाजू एकदम से बराबर बैठी है, यहाँ पर आप देख ही सकते हो। तो ये देखिए मैं आपको दोनों बाजू को दिखा देती हूँ, बिल्कुल भी इसमें कोई भी झोल नहीं है। पूरा ब्लाउज हमारा सिल करके तैयार हो गया है फ्रेंड्स। ये देखिएगा पूरे ब्लाउज में कहीं भी कोई भी झोल वगैरह नहीं है। तो अब इसमें हमें फ्रेंड्स बस आई हुक लगाने हैं और हमें तुरपाई कर लेनी है। तो मैंने इसमें आई हुक लगा लिए हैं फ्रेंड्स और तुरपाई भी कर ली है मैंने। तो हमारा ब्लाउज बिल्कुल फिनिश हो चुका है कितनी सफाई के साथ। यहाँ दोनों तरफ से आप देख सकते हो बिना बुकरम का मैंने गला बनाया है, कितना अच्छा फिनिशिंग के साथ कितना प्यारा सा हमारा गला बन करके तैयार हुआ है फ्रेंड्स ये। और अगर आपने मेरी निशान वाली वीडियो नहीं देखी है तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, तो आपको बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा ब्लाउज सिलना। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को मेरी को लाइक कीजिए, नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा।